हेलो दोस्तों नमस्कार मैं नागें फिर से आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल मेटामॉफसिस में और जैसा कि आप जानते हैं कि काफी दिन का ब्रेक हो गया है लेकिन मैं अपनी सिरीज को कंटिन्यू कर रहा हूँ और मैं प्रोनाउन तक पहुँच दिया था आप सभी को तो आज जो मैं लेके आया हूँ वो एड्जेक्टिव के जो दूसरा पार्ट है उसको लेके आया हूँ तो शुरू करते हैं और इस दूसरे पार्ट में हम क्या करने वाले उसकी बात करते हैं देखिया अभी तक हम ये तो समझ चुके हैं कि एड्जे एरर जो आती हैं वो भी सब उसी से आती हैं तो मैं degrees of adjective की बात करूँगा चलिए एक उधारन देते कि degrees को अगर हमें समझना हो तो किस तरीके समझेंगे medical science में चलते हैं माल या जिन दिनों corona जो है disease फैली हुई थी और या फिर कोई भी अगर आपको अपने अंदर ailments को पकड़ना है तो diagnose करना होता है तो उसके लिए blood test करते हैं वाल या malaria है या corona है और अगर आप blood test करते हैं तो पता ये चलता है कि अगर उसके blood के अंदर उसके virus है या वो positive है तो वो होता है कि उसको वो बिमारी है नहीं तो नहीं तो इसका मतलब उस virus का या उन चीजों का वहाँ मौजूद होना भर positive होना होता है यानि कि कोई अगर रोग हमारे अंदर मौजूद है तो वो positive निकलता है blood test में ठीक उसी तरीके से वो ऐसी quality जो दूसरे से differentiate कर रही हो आपको पता है कि वो adjective होती है तो अगर वो differentiate करने वाली quality मौजूद भर है उसकी मौजूदगी है वहाँ पर अगर वो present है तो उसे कहेंगे हम positive degree जैसे अगर मैं सीधे-सीधे कहता हूँ he is an intelligent boy तो intelligency उसके अंदर मौजूद होने के संकेत है intelligence उसके अंदर positive है तो इसका मदलब वो positive degree है तो किसी भी adjective का जो किसी पर present होना वो है positive degree क्योंकि वो present है कुछ ऐसा differentiate करने वाला उसके अंदर present है तो positive आया है वो test में तो इसलिए वो हो गया positive degree माले हम कहते है he is a black boy तो उसमें कह देंगे कि black गुण उसके अंदर मौजूद भ और है यानि को काल आया अब जैसी हम दूसरी डिगरी की बात करते हैं तो आपको यह समझ में आगया कि मौजूद होना किसी quality का जो दूसरे से उसे differentiate करे वो है positive degree अब हम बात और कर सकते हैं कि माले आप दो लोग है और दोनों में कुछ मौजूद है common और उनको compare कर रहे हैं क कि वो दोनों में जो मौजूद है common वो किसमें जादा है और किसमें कम है तो वो हो जाती है comparative degree उसमें दो लोगों के common quality को हमें जरूर compare करना होता है जैसे मैंने अभी काले पन की बात किती तो मैं कहूंगा कि he is more black than him तो इसका मतलब यह हो गया कि वो जादा काला है उससे अब यह काला जो है वो quality दोनों में है लेकिन यह उसके comparison में जादा है तो यह हो गई comparative degree जैसे अगर मैं कहता हूं सिर्फ की वो हो अच्छा लड़का he is a good boy तो अच्छे पन की quality positive है all right this is positive degree good boy लेकिन जैसे ही मैं दो लोगों के अच्छे पन को compare करूंगा so it will be he is better than his friend तो अपने द अच्छा है अच्छे पन की quality को दो लोगों में compare करें तो यहां पर कई जगे वो change हो जाता है good का better form हो जाता है और जब किसी चीज में कोई quality इतनी अधिक हो दुनिया में सबसे ज़्यादा हो फिर उसके सामने कुछ भी ना ठीके तो वो होती है super relative degree super word ही अपने आप में उसक super बना रहा है तो उसके बाद उस quality के अंदर फिर कोई degree नहीं हो सकती तो अगर मैं कहता हूँ कि वो अच्छा है वो उसके मुकाबले बहुत अच्छा है लेकिन अगर मैं super relative के बाद करूँगा तो मैं कहूँगा वो सबसे अच्छा है he is the best boy of the class yeah he is the best boy in the world तो यहां पर best के स good वो positive था जो दूसरे से उस goodness को compare करने लगा वो comparative था और जो उसके बराबर कहीं था ही नहीं वो super relative है तो he is the best boy लेकिन super relative के मामले में जब हम आते हैं जो भी word super relative को depict कराओ उससे पहले definite article द लगाना बहुत जरूरी होता है अगर हम द न लगाएं तो super relative बिलकुल घलत हो जाए इसलिए super relative में आप ये जरूर ध्यान रखें तो ये थी degree की बार और जब हम degree जान जाते हैं किसी भी adjective में तो error के लिए अब हमारे पास सबसे बड़ा प्रशनी ये उठता है कि error किसमें ज्यादा आती हैं competitions में तो मैं आपको एक राज की बात बताता हूं जो super relative degree है उसमें 0. 0.1% error आती हैं क्योंकि उसमें सिर्फ the का हमने ख्याल रखना होता है और कुछ जो उनकी form है जैसे good, better, best है तो best आता है यहां पर ये हमें पता करना होता है कुछ चीज़ हैं वो knowledge की बात है अगर हम positive degree की बात करें तो उसमें 0.1% गलतियां आती है errors तो फिर errors adjective में आती कहां स हैं तो सारी adjective के errors जो हमें घुमाती हैं या हमें मात देती हैं वो सारी adjective के error आती है comparative degree से और जैसी हम comparative degree को खोल के पढ़ना चाहें तो grammar की इतनी बड़ी-बड़ी किताबें भयानक किताबें और उसमें लिखे हुए low rules लगाता है 1, 2, 3, 4, 5, 6, so on और वो rules पढ़ते पढ़ते हमारा सर चक्राता और हम सोचते हैं यार कौन सा पढ़े कौन सा ना पढ़े तो here in metamorphosis यही बात अलग है कि हम लोग हर चीज़ पर बहुत जादा research करते हैं तो मैंने research की और मैंने जब देखा तो मैंने देखा कि rules को जबरदस्ती घुमा के और जबरदस्ती तोड मरोड के ज सारे rules को मैं अगर निचोड़ दूँ तो सिर्फ 5 या 6 rules ऐसे हैं जो पूरे comparative degree को command करते हैं believe me कि मैं सिर्फ आपको 6 rules से पूरा adjective comparative degree command करवा दूँगा exam के लिए और सारे exam में से जो question आएंगे comparative degree उसी में सा आएंगे पिछले paper उठाईएगा उसी में से होंगे जो आए हैं उस तो उन rules को मैं आपको बताना शुरू करता हूँ और उन rules में आज मैं आपके सामने सिर्फ 2 rules की बात करूँगा और 3 rules अगली वीडियो में लेके आऊँगा तो 2 rules की बात करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं comparative degree में जब मैं शुरू करता हूँ तो सबसे पहली बात ही आती है कि कौन सा rules सबसे ज़्यादा command करता हूँ किसमें हम confused होते हैं देखिए एक rule ऐसा है जिसको हमने जरूर समझना चाहिए जनरली क्या होता है कि जब हम comparative degree लाते हैं तो 2 लोग होते हैं मैं आपको बता हैं लेकिन comparison में 2 लोग होना ही जरूरी नहीं कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि आप ही intelligent भी हो सकते हैं और आप ही एक musician भी हो सकते हैं आप भी एक sports person भी हो सकते हैं आप एक poet भी हो सकते हैं तो अगर 2 person नहीं कि person एक ही हो लेकिन उसके अंदर की 2 quality compare हो हो हुए हो फिर से देखिए person is one and there are two quality of one person तो एक person है उसकी दो quality है तो एक person जो है उसकी दो quality में एक ये quality एक ये quality इनके बीच में comparison हो रहा है फिर से situation समझे है situation ये नहीं है कि ये राम है ये शाम है बलकि situation ये है कि ये राम है और इसी के अंदर की अपनी दो quality के बीच में comparison हो रहा है जब ऐसा comparison आए तो हमें हमेशा धान रखना चाहिए कि comparison किसके बीच में हो रहा है जब ऐसा comparison आए कि एक ही विक्ति की दो quality को differentiate किया जा रहा हूँ When we are differentiating two qualities of a single person और we are comparing two qualities of a single person, of an individual तो उससे में क्या होता है उससे में जो generally comparative degree में आप हमेशा ER लगाते हैं वो ER हट जाता है जैसे अगर मैं यह कहूँ कि दो quality मैं compare कर रहा हूँ और मैं कहता हूँ Mohan is fairer than intelligent तो मैं अगर यह कहूँ कि Mohan गोरा ज़्यादा है बजाए intelligent होने के compare करने के लिए एक और sentence देखते हैं अगर मैं यह कहूँ कि she is fairer than polite तो यहाँ ER आया है जो comparative degree को बता रहा है और comparative degree में then लगता है यह मैं बताना भूल गया था तो आपको comparative degree में then भी लगाना पड़ता है तो she is fairer than polite का मतलब she is single person, individual और उनकी दो quality है एक fair होना यानि गोरा होना दूसरा polite होना तो इन दोनों qualities के बीच में comparison हो रहा है और ER की form आरी comparative degree वाली और then आ रहा है तो ऐसे cases में जब एकी person की दो quality की बात हो तो यह ER की form और then नहीं आके formula use होता है more plus positive degree वहाँ degree positive ही रखनी पड़ती है और comparison को more के जरिये दिखाना होता है और बहुत बार यह question पूछा जाता है तो पहला आप rule मेरा बिलकुल ध्यान में रख लीजेगा और यह जो मैंने कहा she is fairer than polite वो बदल जाएगा correct sentence में she is more fair than polite again she is more fair than polite वहाँ से ER हटा दिया और यहाँ हमने more लगा दिया और more के बाद क्योंकि more जब आता है फिर comparative degree इस्तिमाल नहीं हो सकती फिर positive होगी तो positive degree का इस्तिमाल किया तो she is more fair than polite is the correct answer तो यह आपका एक पहला rule था एक दो दूसरा rule है वो भी बहुत important है वो भी बता देता हूँ यहाँ पर अब एक व्यक्ति की दो quality नहीं है बलकि दो लोग यहाँ पर हैं अलग-अलग यह अलग है यह अलग है और इन दोनों में से एक को choose कर लेना है select we have to select one person out of two there is a matter of choice हमें यह पर choice करनी है तो जब हमें choice करनी होती है दो लोग के बीच में तो comparative degree कुछ अलग तरीके से घूमती है rule यह दूसरा rule है यह भी बहुत important है suppose मैंने यह कहना है कि choice करने के लिए कि दो sisters हैं एक का नाम दिया है एक का नहीं दिया है दो sisters हैं उसमें एक का नाम Ziya है और मैं कहना चाहता हूं दोनों बहनों में इन दो बहनों में Ziya जादा योग गया है अब generally लोग क्या कहते हैं कि Ziya is more या Ziya is abler than the other sister या Ziya is abler than two sisters number एक यहाँ पर एक जो comparative degree होती है उसके बाद हम जो use करते हैं degree of comparison जो follow करता है वो होता है of and article the तो जब भी हम कहेंगे तो वहाँ पर than नहीं लगाएंगे यह भूल नहीं करेंगे comparative degree के साथ than लगाने की बलकि वहाँ यह लगाएंगे Ziya is abler of the two sisters दोनों बेहनों में Ziya जादा योग गया Ziya को मैं दो बेहनों से choose करके बता रहाँ कि यह दोनों में से जादा योग गया है तो situation को फिर से समस्खते हैं दो लोग हैं इनमें से एक को बहार निकालके select करना है तो दो sisters हैं इनसे मैं ने का इन sister में GI is more abler ये जो है जनरली लोग कहते हैं ये गलत है तो GI is abler अब देन बिल्कुल नहीं लगएगा of the two sisters तो यहाँ पर ये दो rules को आपने बिल्कुल आपने एकदम इसको practice कर लेना है क्योंकि इन में से ही question पक्का होता है और ये ही सबसे ज़्यादा confusion create करते हैं पहले वाले में एक वेक्ती उसकी दो quality दूसरे वाले में दो में से एक को बाहर choice करना या select करना पहले वाले में ER हट जाएगा और more plus positive degree आएगा और दूसरे वाले में जो हमारी comparative degree उसके बाद then आके of the आएगा तो GI is abler of the two sister ये बन जाएगा अगला तो इस तरीके से ये दो आप आज करिये और तीन या चार rule में अगली वीडियो में बताऊंगा और इनको practice कीजिए यकीन मानिया आपके जो 6 rule में बताऊंगा वो आपके लिए golden six rules की तरह काम करेंगे और जितने भी 99.8% जो भी errors comparative degree के आते हैं यूँड बे अबल तो deal with them in a very ambidextrous way so guys I hope that this video will help you and I will appear with the next video of adjective very soon till then thank you very much and please don't forget to subscribe and share and to make the children of the home or house see these videos and observe these videos and learn because we bring the very insight of the grammar and grammar rules तो अगर आप support करते रहेंगे your support is my inspiration इसलिए आप से यह ओप है कि आप जाह से ज़्यादा लोग subscribe करवाएंगे और इन से जोड़ेंगे और share करेंगे thank you, thank you very much मिलता हूं next video में